नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपका अपना यूट्यूब चैनल ITI GUIDELINE में। मैं हूं RAM VYAS YADAV. दोस्तों, अभी जितने भी वीडियो चल रहे हैं, मैं जितने भी वीडियो अपलोड कर रहा हूं दो तीन दिन से, सारी वीडियो मैं इसलिए इस तरह का वीडियो अपलोड कर रहा हूं कि सिर्फ पढ़ने से कुछ नहीं होता है। एक GUIDELINE, एक मार्गदर्शन, एक सही रास्ता कोई ना कोई व्यक्ति के माध्यम से दिखाने वाला होना चाहिए एक विद्यार्थी को। और शायद ये आप लोग भी जानते होंगे कि बहुत सारे ऐसे विद्यार्थी हैं कि पढ़ने में बहुत तेज हैं, मेहनत भी बहुत करते हैं, लेकिन मार्गदर्शन के बिना जहां खड़े रहते हैं वहीं पे रह जाते हैं, आगे नहीं बढ़ पाते हैं। तो तमाम ये सारी बातें पे आज मैं चर्चा करूंगा और वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट वीडियो है स्टूडेंट के लिए, जो कि या तो जनरल विद्यार्थी हो, या फिर आईटीआई के विद्यार्थी हो, या फिर डिप्लोमा के विद्यार्थी हो, या फिर बीटेक के विद्यार्थी हो। मैं मुख्य रूप से तीनों विद्यार्थी का बात कर रहा हूं, टेक्निकल विद्यार्थी का। तीनों टेक्निकल विद्यार्थी हैं, आईटीआई, diploma, बीटेक। तो तमाम सारी बातें मैं आप लोगों के साथ चर्चा करूंगा और चर्चा मैं करूंगा कि ITI, diploma, BTech pass कर चुका हूं पढ़ कर करके, अब क्या करूं, अब क्या, कैसे क्या करें, तो ये सारी बातें चर्चा होगी। उससे पहले दोस्तों मैं बताना चाहूँगा कि फीटर थ्योरी का मैं वीडियो नहीं बना रहा हूँ एमसीक्यू क्वेश्चन का, इसलिए कि आप हमारा प्लेलिस्ट में जाइए, बहुत सारी वीडियो बना करके रखा हुआ है, आप वहाँ से देखिए। जितनी भी सीबीटी के एग्जाम देने वाला विद्यार्थी अभी बाकी हैं, वहाँ से पढ़ करके आप आसानी तरीके से अच्छे मार्क्स से पास कर सकते हैं। इसलिए वहाँ से पढ़िए, सीबीटी एग्जाम दीजिए, अच्छे मार्क्स से पास कीजिए। और ये मार्गदर्शन का जो रास्ता है, मैं ज़्यादा नहीं, हार्डली आज वीडियो लंबा हो सकता है, इसलिए कि मैं तीनों पे चर्चा करने वाला हूँ। यहाँ पे मैं लिख भी दिया हूँ, तीनों पे चर्चा करने वाला हूँ कि आईटीआई, डिप्लोमा, बीटेक, और दूसरी बात apprentice, cti, CITS और job. यानी ITI, diploma, BTech pass करने के बाद आदमी के मन में तीन ही विचार, तीन ही ख्याल आता है। क्या apprentice करें, क्या cti करें, CITS करें, या फिर कहीं job करें। job जो हमारा है गवर्नमेंट या फिर पीवीटी प्राइवेट, यही तीन चीज मन में सवाल हर विद्यार्थी का रहता है और यही मकसद से पढ़ते भी हैं। तो तमाम सारी बातें चर्चा होंगी। और तो आप अभी तक हमारा प्लेलिस्ट नहीं गए हैं तो प्लेलिस्ट में जाइए, वहाँ से पढ़िए, अच्छे मार्क्स से पास कीजिए। और पास करने से पहले ये सारी बातों पे ध्यान दीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा 10 से 15 मिनट आज मैं टाइम, टाइम लूँगा आपको, लेकिन ज़िंदगी बदलने वाली वीडियो रहेगी।
ये 10 से 15 मिनट आपकी ज़िंदगी बदल सकती है। मार्गदर्शन ऐसा दूंगा आज कि आपको लगेगा क्या शानदार, क्या लाजवाब हुआ है क्लास। तो चलिए दोस्तों शुरू किया जाता है। बाकी तो सारा डिटेल आप लोग जानते हैं। मैं हमेशा बोलता हूं भाई कि आप लोग के लिए मैं, मैं इतना मेहनत कर रहा हूं, तो आप लोग हमारे साथ दीजिए। और साथ देने की क्या बात है, कुछ नहीं, रेड कलर से लिखा हुआ सब्सक्राइब बटन को क्लिक कीजिए और घंटी को बजा लीजिए, इसलिए कोई भी वीडियो में ये सारी वीडियो अपलोड जो करता हूँ उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे और आप उस वीडियो का आनंद और पूरा भरपूर सहयोग मिल सके इस वीडियो के माध्यम से। तो आइए शुरू करते हैं। बात यह है दोस्तों, इसी वीडियो को बनाने का मेरा मकसद कि टीचर जो होते हैं ना, वो कुछ भी किसी चीज़ को अगर मोटिफाई कर करके डिफिनेशन उसका दे करके अगर बताते हैं तो खुद उनके ऊपर गुजरे हुए रहता है। और इसलिए कि गुजरे हुए रहता है और इस बात को वो सोचते हैं कि जो दिक्कत हमारे साथ आई थी वो आज के बच्चे के नहीं आए, सबसे पहली बात। अब दूसरी बात है कि जो विद्यार्थी ITI pass कर चुके हैं या फिर आईटीआई अभी फाइनल एग्जाम दे रहे हैं तो उनका भी रिजल्ट बहुत जल्द आएगा। और जो डिप्लोमा पढ़ रहे हैं, पास कर गए हैं, बीटेक पढ़ पढ़ लिए हैं, पास कर गए हैं, अब क्या करें? तीनों का मन में एक ही विचार आता है कि या तो आप आईटी वाला विद्यार्थी, डिप्लोमा वाला विद्यार्थी, बीटेक वाला विद्यार्थी कोई भी सोचते हैं कि या तो apprentice करें। बीटेक वाला ज़्यादातर तो अपना job पे ध्यान देते हैं, लेकिन आईटीआई डिप्लोमा वाले को मैं बात करता हूँ, ज़्यादातर खास करके बात कर रहा हूँ। और दूसरी बात कि cti करें या फिर कहीं job पकड़ें। तो सबसे पहले मैं तीनों चीज़ आज क्लियर करके बताऊंगा और तीनों चीज़ विद्यार्थी के मन में ख्याल आते हैं। तो सबसे पहले तीनों को मैं क्लियर करता हूं कि तीनों है क्या, ठीक है। तीनों को मैं क्लियर करता हूं कि तीनों चीज़ है क्या, खुद आपको आपको समझ में आ जाएगा कि मैं क्या करूं, ठीक है। जैसे मान लिया कि आईटीआई विद्यार्थी या कोई भी विद्यार्थी, डिप्लोमा विद्यार्थी, बीटेक विद्यार्थी पास करते हैं, अगर आप पास कर चुके हैं तो सबसे पहले तो जान लीजिए कि apprentice का मतलब क्या होता है, CITS का मतलब क्या होता है और job का मतलब क्या होता है। इसमें बहुत सारे विद्यार्थियों को पता होगा, जिनको पता होगा वीडियो को स्किप करके आगे चल जाइए, इसलिए कि आप अपना टाइम मत गंवाइए, और जिनको पता नहीं है आप ध्यान से सुनिए। तो देखिए, apprentice जो हमारा होता है आईटीआई में जो विद्यार्थी पढ़े हैं या फिर आईटीआई diploma बीटेक जो भी पढ़े हैं, आप वर्कशॉप में अपना देखे होंगे, ज़्यादा इंस्ट्रूमेंट ज़्यादा मशीन नहीं रहते हैं। कहाँ के मुताबिक? किसी भी कंपनी, किसी भी फैक्ट्री के मुताबिक आपके वर्कशॉप में, कार्यशाला में उतनी मशीनें नहीं रहती है।
ऊपर ऊपर का जो मशीन रहता है, जैसे लेथ मशीन हो गया, ड्रिल मशीन हो गया, हैंड ड्रिल मशीन हो गया, ग्राइंडर हो गया, आपका स्पैनर हो गया, यानी छोटे छोटे जो मशीनें जो होती हैं, जो कि एक प्रशिक्षण आदमी को हुनर मिल सके, टेक्निकल मिल सके है, वो चीज़ आईटीआई इंस्टीट्यूट में रहता है। डिप्लोमा वाले के भी वही है, सारे मैकेनिकल से है तो मैकेनिकल का आपका टूल्स रहता है, इंस्ट्रूमेंट रहता है, मशीन रहता है, और इलेक्ट्रीशियन का इलेक्ट्रीशियन का रहता है। तो आईटीआई में एक सिर्फ आपको टेक्निकल भाषा सिखा दिया जाता है, टेक्निकल लैंग्वेज सिखा दिया जाता है। जैसे कि मान लीजिए कि हम लोग घर में हथौड़ी बोलते हैं, उसी को हमर सिखा दिया जाता है, है कि नहीं। फाइल को हम लोग घर में पहले क्या थे, टेक्निकल नहीं थे तो रेती बोलते थे, लेकिन उसी को क्या सिखा दिया जाता है टेक्निकल में, फाइल सिखा दिया जाता है। यानी टेक्निकल लैंग्वेज आपको सिखा दिया जाता है, ना कि आप एक्सपीरियंस हो जाइएगा। हमारे मुताबिक तो कभी ऐसा नहीं होता है, जैसा कि हमने देखा है और देख भी रहा हूं। तो वही चीज़ को apprentice करने से हमको लाभ मिलता है कि apprentice करने जब विद्यार्थी जाते हैं तो किसी भी कंपनी में ही apprentice होता है, किसी भी फैक्ट्री में ही apprentice होता है, बीसीसीएल हो गया, सेल हो गया, भेल हो गया, ऑर्डिनेंस फैक्ट्री, यानी तमाम सारे चीज़ में आजकल apprentice हो रहे हैं। वहाँ बड़ी बड़ी मशीनें हैं, बड़ी बड़ी हैं, इसलिए कि वहाँ पे फैक्ट्री है, वहाँ पे कोई भी चीज़ का प्रोडक्शन का वहाँ से बनकर निकल रहा है, तो वहाँ पे बनने में जो इंस्ट्रूमेंट, जो मशीन का प्रयोग होता है वहाँ सारा अवेलेबल रहता है। इसलिए हर मशीन को विद्यार्थी वहाँ पे देख करके वहाँ पे से ट्रेंड होते हैं, जो कि वहाँ से अच्छे खासे अपने ट्रेड के अनुसार एक कार्य करने वाला व्यक्ति बनकर वहाँ से मोटिफाई होकर के निकलता है। Apprentice करने का मतलब यही है, apprentice का मतलब यही हुआ कि जो आप अभी तक सीखे थे उससे और ज़्यादा सीख करके एक्सपीरियंस होकर के वहाँ से आप निकले हैं। ठीक है, ये आपको हो गया, इस सारा का मतलब बताऊंगा अभी। अब यही ctis के मतलब है, इसका मतलब होता है क्राफ्ट्समैन ट्रेनिंग इंस्ट्रक्टर, ठीक है, इसका मतलब ये है कि जैसे अभी आप लोग देख रहे होंगे कि टीचर के लिए क्या होता है, बीएड करना जरूरी होता है। मैट्रिक का, इंटर का, ग्रेजुएशन का जो टीचर अभी बन रहे हैं, अभी ज़रूरी कर दिया गया है कि जो आदमी बीएड किए हुए रहेगा उन्हीं को टीचर बनने का मौका दिया जाएगा। उसी तरह आईटीआई में पढ़ाने के लिए इंस्ट्रक्टर का ज़रूरी होता है। तो इंस्ट्रक्टर जो हमारा बनता है वो कैसे बनता है, CITS करने के बाद। यानी अभी क्या है कि अगर आप आईटीआई किए हैं तो आप पढ़ने जाने हैं, पढ़ाने नहीं सीखे हैं। क्या है, पढ़ने जाने हैं, पढ़ाने नहीं सीखे हैं। वही चीज़ यहाँ पे ट्रेनिंग दिया जाता है कि आप कैसे बच्चे को पढ़ाइएगा, कैसे पढ़ा जाता है, ये सारी डिटेल यहाँ पे आपको बताया जाएगा। अब आ गया job की बात।
दूसरा ख्याल तो खत्म हो गया, तीसरा ख्याल आता है job. तो job आप जिसमें जाइए पढ़ने के बाद, सरकारी अगर प्राइवेट में जाना है तो कोई भी कंपनी में चले जाइए, आप वहाँ job मिल जाएगा आपको। और अगर सरकारी को तैयारी करना है तो मेहनत करने का करना पड़ेगा, फिर से आपको फिर से पढ़ना पड़ेगा। अब है कि ये दोनों जो हमारा है apprentice है और CITS है, अब है कि इसका वैल्यू कैसे मिलेगा, तो दोनों देखिए, दोनों आपको एनसीवीटी से ही सर्टिफिकेट मिलेगा। एक साल का कोर्स होता है, apprentice भी एक साल का कोर्स है, CITS भी एक साल का कोर्स है। इसमें है कि टीचर ट्रेनिंग बन, टीचर बन के निकलिएगा, यानी job पा के नहीं, यानी टीचर बनने लायक आप यहाँ से हो जाइएगा। एक सर्टिफिकेट एक साल के बाद एग्जाम होता है, एक आपका एनसीवीटी के द्वारा सर्टिफिकेट दिया जाएगा, जो कि आप जब भी वैकेंसी इंस्ट्रक्टर का निकलता है, आईटीआई में निकलता है, तो आप वहाँ से भर करके टीचर बन सकते हैं। ये क्या है apprentice, वही चीज़ है, एक साल का थोड़ा सा डिफरेंस है। एक साल का ये भी ट्रेनिंग आपको देगा, काम करने के लिए यहाँ सिखाएगा, ठीक है, टीचर बनने के लिए नहीं सिखाएगा। इसमें और इसमें बहुत फर्क है, यहाँ पे काम करने के लिए सिखाएगा, यहाँ पे टीचर बनने के लिए सिखाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आप एक साल का ट्रेनिंग करने के बाद यहाँ पे भी एक आपका एग्जाम होगा, और एग्जाम के बाद एक आपका एक सर्टिफिकेट एनसीवीटी के माध्यम के द्वारा आपको दिया जाएगा, जो कि प्राइवेट कंपनी में आप कहीं भी काम करने जाइएगा तो नॉर्मल बच्चा से आपका पेमेंट सैलरी ज़्यादा रहेगा। या फिर बहुत सारे ऐसे हैं कंपनियां जैसे सेल वेल, ऑडियंस फैक्ट्री, ये सारे कंपनियां हैं ये, जो कि आपको अलग से इन लोग को प्रेफरेंस मिलता है, जो कि apprentice करके आते हैं। ये फायदा हुआ। अब यहाँ से टीचर बन गए आप, टीचर बनने के लिए आप कभी भी अप्लाई कर सकते हैं जब भी वैकेंसी आपकी निकलेगा। तो ये तीनों चीज़, दो, दोनों चीज़ में आपको सर्टिफिकेट मिलेगा और job आप प्राइवेट में जाना चाहिएगा तुरंत कर लीजिए, अगर आप सरकारी करना चाहते हैं तो इंतज़ार करना पड़ेगा। तो इतना जान लीजिए कि आप अगर आप मेहनत करते हैं apprentice करने के बाद भी, तो आप अच्छे job पा सकते हैं। क्या है, अच्छे job पा सकते हैं, लेकिन हाँ थोड़ा बहुत क्या है मेहनत करना पड़ेगा। apprentice करने के बाद अगर दो पाँच नंबर आपको मिलते हैं एक्स्ट्रा तो बहुत फ़ायदेमंद होता है। इसमें आपको सेल वेल, ऑडियंस फैक्ट्री, तमाम ये सारे जो गवर्नमेंट फैक्ट्री हैं इसमें आपको फ़ायदा मिलेगा। या फिर आप प्राइवेट कंपनी में भी काम करने जाएगा तो ज़्यादा वैल्यू आपको मिलेगा, ज़्यादा सैलरी मिलेगा। इसका मतलब apprentice करने से यही होता है। इससे होता है कि आप भविष्य में अच्छे job पा सकते हैं। अच्छे job कहने का मतलब कि हम तो सबसे बेस्ट और सबसे बेस्ट तो समझते हैं टीचर को, जो कि आप यहाँ से एक टीचर बनिएगा, इंस्ट्रक्टर बनिएगा। अगर आप सरकारी में जब तक नहीं निकलता है वैकेंसी तो आप तब तक प्राइवेट में भी कर सकते हैं, जहाँ पे आपको नॉर्मल टीचर से आपको ज़्यादा सैलरी, ज़्यादा वैल्यू मिलेगा यहाँ पे से। काम दोनों, वर्क दोनों का एक ही है, ठीक है। और job के लिए आपको अगर प्राइवेट में जाना चाहते हैं तो प्राइवेट कीजिए, या फिर नहीं करना चाहते हैं प्राइवेट, अच्छी मेहनत करना चाहते हैं तो साल से दो साल आप मेहनत कीजिए। ITI diploma बीटेक करने के बाद आपकी job पक्की है, ये हमारी तरफ से गारंटी है। बशर्ते है कि दो साल मेहनत करना पड़ेगा, कड़ी मेहनत करना पड़ेगा, सब कुछ भूल कर करके, ये जान लीजिए, सब कुछ भूल कर करके पढ़ाई पे फोकस देना होगा, तभी आपको job हासिल होगा। तो आप लोग हाँ ये तीनों चीज़ का मतलब समझ गए होंगे कि apprentice करें, ctis करें या फिर job करें। job जो है प्राइवेट और सरकारी दोनों के लिए, प्राइवेट के लिए आपको वेट नहीं करना पड़ेगा और गवर्नमेंट के लिए आपको वेट करना पड़ेगा, जिससे कि आप तैयारी कर करके जब भी आपको फॉर्म निकलता है तो आप फॉर्म भरिए। तो सारे बच्चे से मैं तो यही कहूँगा कि आप लोग ज़्यादा हड़बड़ाएं नहीं और मेहनत करें साल से दो साल, कोई भी ट्रेड का हो, ये नहीं कोई भी ट्रेड का हो विद्यार्थी, आप मेहनत कीजिए, तैयारी कीजिए, आपकी job जरूर हासिल होगी। दोस्तों ये तीनों चीज़ का मतलब आप लोग को समझ में आ गया हो कि अब मैं क्या करूं। तो आईटीआई करने के बाद, डिप्लोमा करने के बाद, बीटेक करने के बाद क्या करें, ये समझ में आपको आ गया होगा। या तो आप apprentice कीजिए आप, वो भी फ़ायदा करेगा आपको, या फिर CITS कर लीजिए, ये तो और बेटर है, या फिर private job में अगर जाना चाहते हैं तो private job में भी जा सकते हैं, लेकिन इसको मैं लास्ट में रखा हूं कि इस पे ज़्यादा फोकस नहीं दीजिए। private job आप आसानी तरीके से कहीं भी ले ले सकते हैं, काम कर ले सकते हैं, इसलिए दोनों पे फोकस दीजिए, ज़्यादा बेटर होगा। और तैयारी कीजिए। अगर आप ITI pass विद्यार्थी हो चुके हैं या फिर आईटीआई के एग्जाम दे लिए हैं तो आप हड़बड़ाइए नहीं, अभी से ही ये मत सोचिए कि रिजल्ट निकलेगा तो शुरू करेंगे, नहीं, रिजल्ट का इंतज़ार आप मत कीजिए। रिजल्ट जब एग्ज़ाम हम दे दिए हैं तो रिजल्ट आएगा ही आएगा, ठीक है। तो अच्छे से हम तब तक तैयारी करें और आज से ही आप शुरू कीजिए तैयारी, और अच्छे job के लिए, अच्छे तैयारी के लिए अगर टेक्निकल से आप तैयारी कर रहे हैं सेल्फ हेल्प ऑडियंस फैक्ट्री, तो आप हमारे चैनल के साथ जुड़िए, फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अच्छे से अच्छे तैयारी कीजिए और अपने मुकाम को हासिल कीजिए दोस्तों। चलिए थैंक यू, फिर मिलते हैं। अगर आपके मन में कोई और सवाल अगर होगा तो आप कमेंट बॉक्स में कर सकते हैं, मैं उसका जवाब वीडियो के माध्यम से जरूर देने का कोशिश करूंगा। चलिए दोस्तों, फिर मिलते हैं अगले क्लास में अलग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत दोस्तों, बाय बाय।